हेलो दोस्तों, Commerce World Hazaribagh ने आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस तीनों फैकल्टी के लिए क्लास 11th और क्लास 12th का पूरा कोर्स ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में लॉन्च किया हुआ है। अगर आप ऑफलाइन वाले स्टूडेंट हैं तो आपको हमारे मेन ऑफिस, हेड ऑफिस में आना पड़ेगा, जो कि Hazaribagh में है, Hazaribagh Jharkhand में है, मटवारी Petrol Pump के पास है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास दिया रहता है, आप मुझे फ़ोन करके आएंगे। और अगर आप ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए कहीं आने की ज़रूरत नहीं है, हम आपके घर पहुंच जाएंगे आपके मोबाइल के ज़रिए। तो आप उसके लिए क्या करेंगे, तो प्ले स्टोर में जाइए, Commerce World Hazaribagh का ऐप है, एप्लीकेशन है, उसको इंस्टॉल कर लीजिए। Commerce World Hazaribagh का ऐप इंस्टॉल करने के बाद उसमें लॉगिन के लिए दो ऑप्शंस आते हैं, एक आता है व्हाट्सअप और एक आता है अनदर मेथड। तो आप अनदर मेथड में जाएंगे, आप वहाँ पे अपना नंबर डालेंगे, ओटीपी आएगा, ओटीपी सबमिट ऑटोमेटिक हो जाता है। उसके बाद आप अपना नाम डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद अगर आप चाहते हैं कि कोई कोर्स परचेज करें तो आपको स्टोर में जाना है। स्टोर में जाने के बाद ऊपर सर्च बॉक्स आता है, जो कोर्स खरीदना चाहते हैं वहाँ सर्च कर सकते हैं। जैसे कोई केमिस्ट्री खरीदना चाहता है, फिजिक्स खरीदना चाहता है, हिस्ट्री खरीदना चाहता है, ज्योग्राफी खरीदना चाहता है, उसके लिए सारे कोर्सेज वहाँ पे अवेलेबल है। मैं बता दूँ कि 2025 में जो एग्ज़ाम होने वाला है, इसका मतलब जो बच्चे अभी क्लास 11th में हैं उनके लिए नया बैच लॉन्च हो चुका है क्लास 12th का। तो जो बच्चे अभी class 11th में हैं, चाहे वो आर्ट्स के हो, चाहे साइंस के हो, चाहे कॉमर्स के हो, उनके, उनके लिए क्लास 12th का एक नया बैच लॉन्च हो गया है। लॉन्च इतना पहले करने का कारण क्या है, तो इतना पहले लॉन्च करने का कारण ये है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो class 11th में अपनी तैयारी बहुत अच्छा नहीं कर पाए। तो जिनकी तैयारी बहुत अच्छी नहीं है, जिनको लग रहा है कि उनका प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग नहीं है, एग्जाम अच्छे से नहीं लिख पाएंगे, तो वैसे स्टूडेंट के लिए हम लोग फ्री में पढ़ा रहे हैं, class 11th free में पढ़ा रहे हैं। फिर से रिपीट कर रहे हैं, class 11th का पूरा syllabus एमसीक्यू का, यानी आपके एग्जाम की तैयारी फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाएगी। लेकिन सवाल यह है कि फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग देंगे तो पढ़ाएंगे लाइव कहाँ पे? तो लाइव पढ़ाने के लिए हम लोगों को एप्लीकेशन चाहिए, और एप्लीकेशन में जब बच्चे जुड़े नहीं रहेंगे तो लाइव पढ़ाएंगे किसको? इसके कारण हम लोग ये ऑफर लेकर आ रहे हैं कि जो बच्चा क्लास 12th 2025 के लिए ऑनलाइन कोर्स खरीद लेगा या ऑफलाइन कोर्स खरीद लेगा, उसके लिए class 11th का पूरा का पूरा क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, उसको कोई चार्ज देने की जरूरत नहीं। इसका मतलब है सिर्फ उसको फी देना है क्लास 12th का, अभी परचेज कर लेना है क्लास 12th का, और उसके साथ उसको class 11th का 3 महीने का पूरा MCQ, topic by topic MCQ पूरा क्लियर किया जाएगा कॉन्सेप्ट के साथ, ताकि आप 11th में भी अच्छा स्कोर करें। और 11th जब तक आप नहीं पढ़ेंगे, आप क्या उम्मीद करते हैं कि 12th में आपकी, आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाएगा? ऐसा नहीं है, क्योंकि 11th base year होता है। अगर आप बेस स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे तो आगे आपको दिक्कत होगा। तो इसलिए हर सब्जेक्ट का, चाहे साइंस का सा-, कोई भी फैकल्टी देख सब सब्जेक्ट ले लीजिए, आर्ट्स का कोई सब्जेक्ट ले लीजिए या कॉमर्स का कोई सब्जेक्ट ले लीजिए, हर सब्जेक्ट के लिए आपको 2025 का कोर्स वहाँ लॉन्च किया हुआ है मेरे एप्लीकेशन पे, आप खरीदें। अगर कोई दिक्कत होगा तो मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। एप्लीकेशन में भी मेरा नंबर डाला रहता है, आप वहाँ से भी फ़ोन कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो बेझिझक फ़ोन कीजिए। अगर हम नहीं रिसीव कर पाएंगे वापस फ़ोन जरूर जाएगा, या चैट बॉक्स में आप मैसेज कर दीजिए कि मुझे दिक्कत हो रही कोर्स परचेज करने में, मैं आपको गाइड कर दूंगा, हेल्प कर दूंगा।
लेकिन आपसे मैं फिर एक बात रिपीट करता हूं कि अगर आपकी तैयारी क्लास इलेवेंथ की अच्छी नहीं हुई है, physics, chemistry, maths, bio, computer science, English, history, geography, political science, economics, अगर कॉमर्स में अगर हम चले जाए तो accounts, business study, E T P, B M T, कोई भी सब्जेक्ट, जो भी आर्ट्स साइंस कॉमर्स का सब्जेक्ट है, किसी में भी अगर प्रिपरेशन में दिक्कत है, आप हमारे यहाँ कोर्सेज परचेज कीजिए, इलेवंथ फ्री में पढ़िए। और कुछ वीडियो तो हम यूट्यूब पे भी डालेंगे, लेकिन सारा वीडियो यूट्यूब पे डालना पॉसिबल नहीं है, बट कुछ वीडियो यूट्यूब पे जाएगा, आप यूट्यूब पे भी देखिएगा। उसके लिए दो चैनल है, Commerce World Hazaribagh तो मेन चैनल है जहाँ पे जाएगा ही जाएगा, साथ ही साथ हम लोगों ने साइंस के स्टूडेंट के लिए सेपरेट एक चैनल बना रखा है, उसका नाम है C W H science, C W H science. अगर आर्ट्स के स्टूडेंट है तो उसके लिए सी डब्ल्यू एच आर्ट्स, और अगर कॉमर्स के स्टूडेंट है तो सी डब्ल्यू एच कॉमर्स। ये तीन अलग अलग चैनल है जहाँ पे सेपरेट वीडियो मिलेंगे। आज सर आपको सुरेंद्र सर पढ़ाएंगे computer science और क्लास इलेवंथ का computer science का बेसिक चीज़ बताएंगे, उसका syllabus डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ बताएंगे कि कैसे तैयारी करनी चाहिए, स्ट्रेटजी बताएंगे और उस हिसाब से सर फिर से एक एक चैप्टर बाई चैप्टर करके एमसीक्यू लेकर आएंगे और आपको एमसीक्यू का बेसिक कॉन्सेप्ट बताते चले जाएंगे, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए अब सर से पढ़िए, मैं बहुत ज़्यादा देर आपको बता दिया, लेकिन ये नोटिस देना भी बहुत ज़रूरी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो पढ़ रहे हैं, जो चाहते हैं कि हमको कोई पढ़ाने वाला मिले, लेकिन उनको कोई मिल नहीं पाता है। इसलिए हमारे लिए ये भी ज़रूरी चीज़ है और आपके लिए भी ज़रूरी चीज़ है। आप अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, ये भी एक देश सेवा है, क्योंकि अगर आप शेयर करेंगे और स्टूडेंट को अच्छे टीचर्स मिल जाएंगे और स्टूडेंट अगर पढ़ेगा और अच्छा करेगा तो ये भी हमारे देश के लिए एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स बन पाएगा, एक मैन पावर अच्छा बन पाएगा। तो ये भी देश सेवा है, आप शेयर कर दीजिए। अगर आपको लगता है ये काम का चीज़ है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, क्योंकि उनको भी ये जानकारी मिलनी चाहिए। तो लीजिए आप सर से पढ़िए।
Thank you sir. Hello student, हम लोग आज जो है computer science का syllabus डिस्कस करेंगे और वो इलेवेंथ का syllabus होगा। इसमें आपका क्या है कि आप syllabus जानेंगे तभी आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। और टाइम कम है इलेवेंथ के लिए, तो उसमें क्या है कि आपको चैप्टर वाइज हम एमसीक्यू बताएंगे और साथ में उसका जो है वो डिस्क्रिप्शन भी बताएंगे कि आंसर अगर ऑप्शन ए आ रहा है तो वो कैसे ऑप्शन ए आ रहा है। तो साथ में आपको थ्योरी भी बताएंगे और एमसीक्यू भी बताएंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और आपका अगर computer science का इलेवेंथ का बेस बहुत अच्छा है तो आपको ट्वेल्थ बहुत अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि देखो इलेवेंथ में क्या है कि कोडिंग है और बहुत स्टूडेंट को कोडिंग के बारे में पता नहीं रहता है, सी प्लस प्लस पढ़ना है। जैसे बहुत स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि हम एडीसीए प्लस पढ़ लिए हैं, एडीसीए का कोर्स कर लिए हैं तो पूरा computer science भी हम समझ गए हैं, उसी से क्वेश्चन रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं है।
एडीसीए प्लस का कोर्स अलग है और computer science का कोर्स अलग है, दोनों का syllabus बिल्कुल डिफरेंट है, समझ में आया? तो इसमें एडीसीए प्लस में क्या है, आपको ऑफिशियल वर्क के लिए ज़्यादा पढ़ना है, एम एस एक्सेल, पावर पॉइंट, ये सब पढ़ना है, ठीक है। लेकिन क्या है कि computer science के लिए आपको कोडिंग पढ़ना है, जो सी प्लस प्लस पढ़ना है। तो जैसे स्टूडेंट जब फर्स्ट में ए बी सी डी सीखना स्टार्ट करता है तो वो 26 लेटर सीखता है, उसके बाद वो इंग्लिश सेंटेंस बनाने सीखता है, इस तरह से हम लोग स्टेप वाइज सीखते हैं। उसी तरह से computer science में भी समझ लो कि इलेवेंथ क्लास में सी प्लस प्लस का ए बी सी डी सिखाया जाता है स्टूडेंट को, और ट्वेल्थ में हम लोग उसी का एडवांस पढ़ते हैं। तो बताओ, अगर आपको इलेवेंथ पता नहीं रहेगा तो फिर ट्वेल्थ समझने में बहुत प्रॉब्लम होगा। तो हम लोग इलेवेंथ को अच्छे से पढ़ेंगे, उसके बाद ट्वेल्थ समझ में आएगा। और इसमें तो सर तो बता ही दिए कि अगर आप ट्वेल्थ का ट्वेल्थ का कोर्स परचेज करते हो computer science का, तो आपका इलेवेंथ का कोर्स फ्री में मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस पॉइंट को नोटिस कर लेना है। तो आपको सिर्फ ट्वेल्थ का कोर्स को परचेज करना है computer science के लिए, और इलेवेंथ का कोर्स आपको फ्री में मिलेगा, ठीक है। लगभग जितने कोर्सेस यहाँ पे हैं अवेलेबल Commerce World में, वो सब का वही है कि इलेवेंथ आप अगर ट्वेल्थ का कोर्स ले रहे हो तो इलेवेंथ आपको फ्री में मिलेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इलेवेंथ का syllabus देख लेते हैं कि इसका syllabus क्या है। तो समझोगे इलेवेंथ में टोटल जो यूनिट पढ़ना है वो टोटल फोर यूनिट्स पढ़ना है। अब यूनिट के अंदर चैप्टर्स होते हैं, ठीक है। यूनिट एक मेन पार्ट होता है, उसके अंदर छोटा छोटा चैप्टर्स होता है जो डिवाइड किया हुआ होता है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहला यूनिट जो पढ़ेंगे, ये फर्स्ट बता रहे हैं आपको, computer computer science syllabus syllabus for twelfth eleventh class. Eleventh के लिए ना हम लोग syllabus जान रहे हैं कि क्या क्या पढ़ना है। तो ये computer science syllabus है, कौन सा क्लास के लिए, इलेवेंथ क्लास के लिए। तो इसमें जो यूनिट हम लोग को पढ़ना है वो चार यूनिट पढ़ना है। तो इसमें जो फर्स्ट यूनिट है, unit number one, unit number one, इसमें हम लोग को पढ़ना है कंप्यूटर फंडामेंटल, कंप्यूटर फंडामेंटल ये पढ़ना है, ठीक है। ये यूनिट नंबर वन है। इसमें जो चैप्टर पढ़ना है वो फर्स्ट चैप्टर हम लोग को पढ़ना है, chapter number one. Chapter one पढ़ना है कंप्यूटर ओवरव्यू, मतलब कंप्यूटर के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन लेना है, कंप्यूटर ओवरव्यू ये पढ़ना है, ठीक है। और चैप्टर नंबर टू जो हम लोग पढ़ेंगे, इसमें चैप्टर नंबर टू, इसमें हम लोग टू में पढ़ेंगे नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम्स, इसके बारे में पढ़ेंगे। और चैप्टर थ्री जो हम लोग पढ़ेंगे यूनिट वन में, चैप्टर थ्री वो होगा आपका computer, computer hardware, hardware and software, software, इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। मतलब यूनिट नंबर वन में टोटल जो नंबर ऑफ चैप्टर्स पढ़ने हैं वो थ्री चैप्टर्स पढ़ने हैं, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर है आपका कंप्यूटर ओवरव्यू। इसमें हम लोग जानेंगे कि कंप्यूटर किसको कहते हैं, कंप्यूटर का टाइप कितना होता है, generations of computer, evolution of computer, ये हम लोग बेसिक इंफॉर्मेशन जानेंगे। नंबर सिस्टम में ये जानेंगे कि कंप्यूटर कौन सा लैंग्वेज को समझता है, कंप्यूटर में कितने टाइप के नंबर सिस्टम होते हैं और कैसे हम लोग एक नंबर सिस्टम को दूसरे नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करते हैं, ये हम लोग लॉजिक सीखेंगे। ये बिल्कुल न्यूमेरिकल टाइप का चैप्टर है, ठीक है। इसमें हम लोग पढ़ेंगे कंप्यूटर हार्डवेयर किसको कहते हैं, सॉफ्टवेयर किसको कहते हैं। हार्डवेयर में हम लोग input device, output device, CPU, ये सब के बारे में पढ़ेंगे। सॉफ्टवेयर में हम लोग operating system, application software, system software, ये सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो ये बेसिक नॉलेज है, इसका नाम ही है कंप्यूटर फंडामेंटल, मतलब कंप्यूटर के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन जानेंगे कि कंप्यूटर किसको कहते हैं, कैसे कंप्यूटर काम करता है, कंप्यूटर में कौन सा डिवाइस जो होता है जिसको हम लोग हार्डवेयर बोलते हैं, सॉफ्टवेयर बोलते हैं, किसको हम लोग प्रिंटर कहते हैं, ये सब के बारे में जानेंगे जो आउटपुट डिवाइस में आता है, ठीक है। तो ये हम लोग पढ़ेंगे यूनिट नंबर वन में। अब आते हैं यूनिट नंबर टू में क्या पढ़ना है। तो यूनिट नंबर टू में जो हम लोग को पढ़ना है, यूनिट नंबर टू, इसमें हम लोग पढ़ेंगे प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग मैथडोलॉजी, मैथडोलॉजीज ये पढ़ेंगे। इसमें हम लोग दो चैप्टर पढ़ेंगे। Chapter number one algorithm, algorithm and flow chart, flow chart इसके बारे में, ये चैप्टर नंबर वन है। और चैप्टर नंबर टू जो हम लोग पढ़ेंगे, वो हम लोग पढ़ेंगे एरर, एरर कैसे फाइंड आउट करते हैं, एरर्स के बारे में पढ़ेंगे कि कितने तरह के एरर्स होते हैं और उसको हम लोग फाइंड आउट कैसे करते हैं, मेनली ये पढ़ना है, ठीक है। तो प्रोग्रामिंग मेथडोलॉजीज में हम लोग ये पढ़ेंगे, ठीक है। और वही एल्गोरिदम को हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग भी बोलते हैं। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे unit number, unit number three. Unit number three में हम लोग पढ़ेंगे introduction, introduction to C plus plus. C plus plus के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इसमें जो चैप्टर वन हम लोग पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर वन, वो होगा सी प्लस प्लस बेसिक्स। इसके बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन के बारे में जानेंगे। चैप्टर नंबर टू जो हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे इस यूनिट में, वो होगा आपका chapter number two data handling, handling ये है डेटा हैंडलिंग, ये चैप्टर नंबर टू में डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर थ्री जो है इसमें, चैप्टर नंबर थ्री वो हम लोग पढ़ेंगे operators, operators and expressions, expressions ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें भी तीन चैप्टर पढ़ना है, C plus plus basics, data handling और नेक्स्ट पढ़ना है ऑपरेटर्स एंड एक्सप्रेशंस, ये हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक लास्ट यूनिट है जो है आपका unit number four, unit number four, unit number four में हम लोग डिस्कस करेंगे programming, programming in C plus plus, ये हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, प्रोग्रामिंग इन सी प्लस प्लस। इसमें जो फर्स्ट चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे, चैप्टर नंबर वन, वो होगा control, control flow statements, स्टेटमेंट्स, इसके बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट चैप्टर नंबर 2 जो हम लोग इस यूनिट में डिस्कस करेंगे वो होगा आपका एरेज एंड स्ट्रिंग, स्ट्रिंग। और चैप्टर नंबर 3 जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो है फंक्शंस, फंक्शंस। और चैप्टर नंबर फोर, फोर डिस्कस करेंगे, चैप्टर नंबर फोर, फोर वो होगा स्ट्रक्चर एंड यूनियन, यूनियन ये होगा। और चैप्टर नंबर फाइव, चैप्टर 5 जो हम लोग इसमें डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका ऑब्जेक्ट oriented, oriented programming, programming, इसको ओओपी बोलते हैं, कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट्स, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखो ये आपका टोटल जो यूनिट हम लोग को इसमें पढ़ना है वो पढ़ना है 4 यूनिट्स। ठीक है, तो देखो हम लोग स्टार्टिंग से एक बार रिपीट कर लेते हैं। इसमें देखो फर्स्ट यूनिट पढ़ना है कंप्यूटर फंडामेंटल, इसमें टोटल 3 चैप्टर पढ़ना है। फर्स्ट पढ़ना है कंप्यूटर ओवरव्यू, सेकेंड हम लोग पढ़ेंगे नंबर सिस्टम के बारे में, थर्ड हम लोग पढ़ेंगे हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर के बारे में। ये तीन यू-, तीन चैप्टर फर्स्ट यूनिट में पढ़ना है। सेकेंड यूनिट में जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो हम लोग पढ़ेंगे एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट और एरर्स। एरर्स के बारे में, एरर किसको कहते हैं, कितने टाइप के एरर्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो हम लोग यूनिट में पढ़ेंगे वो इंट्रोडक्शन टू सी प्लस प्लस पढ़ेंगे। इसमें 3 चैप्टर पढ़ना है, C plus plus basics, data handling, operators and expressions, ये पढ़ना है। और नेक्स्ट जो लास्ट है वो है आपका प्रोग्रामिंग इन सी प्लस प्लस। इसमें चैप्टर नंबर 1 पढ़ना है, control flow statements, arrays and strings, functions, structure and union, object oriented programming concepts, ये पढ़ना है स्टूडेंट। तो आज आपको इस फर्स्ट वाले वीडियो में आपको 11th का syllabus बताए हैं। अब सेकेंड लेक्चर से जो है एमसीक्यू लेके आएंगे और आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू बताते जाएंगे। समझ में आया?
और साथ में आंसर के साथ आपको रीजन भी बताएंगे कि वो आंसर क्यों आता है। क्योंकि देखो आप जब ऑप्शन टिक करोगे ना तो ऑप्शन एलिमिनेशन भी आना चाहिए आपको। एलिमिनेट करने सीखिए कि ऑप्शन को कैसे हम लोग इग्नोर करते हैं और सही आंसर पे कैसे पहुंचते हैं। तो आपके पास अगर नॉलेज रहेगा तो आप उसको टिक कर सकते हो। तो रीजन के साथ आपको आंसर बताएंगे, समझ में आया? तो बहुत मजा आएगा पढ़ने में इलेवेंथ क्लास। और अगर आप इलेवेंथ इंटरेस्टिंग के साथ पढ़ते हो तो ट्वेल्थ में और मजा आएगा। समझ में आया स्टूडेंट? Thank you.